हेलो गाइस, एक बहुत बड़ी न्यूज़ छोटे से स्टॉक के ऊपर, केवल सिक्सटी टू रुपीज़ के स्टॉक के ऊपर दोस्तों बहुत लंबा टारगेट दिया जा रहा है। मतलब आप यहाँ पर अपना पैसा डबल से भी ज़्यादा कर सकते हैं और ये मैं बोल नहीं रहा हूँ, ये मैं दोस्तों एनालिस्ट का प्रूफ है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और स्टॉक का नाम भी मैं आपको बताऊँगा। और आज के डेट में अगर हम देखते हैं दोस्तों डिलीवरी के मामले में तो कंपनी में देखिए thirty seven point eighty six, मतलब कि दोस्तों अराउंड हम बोल सकते हैं कि इसमें जो है 38% की डिलीवरी जो है की गई है, 38%। और ये स्टॉक का प्राइस अगर आप देखना चाहते हो 52 वीक हाई तो टू हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ से दोस्तों आज के डेट में 58 रुपीज़ का लोएस्ट लगाया है, एकदम 58 रुपीज़ का लोएस्ट लगाया है। और आज के डेट में देख लो ये स्टॉक का जो प्राइस है दोस्तों, स्टॉक का नाम यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है, डी सी बी बैंक लिमिटेड। आज के डेट में यहाँ पर देखिए सिक्सटी टू रुपीज़, मतलब कि ये अपने लोवेस्ट पॉइंट को टच करने के बाद ये अब बाउंस बैक मारना स्टार्ट किया है। और एक ब्रोकर ने दोस्तों इसको बहुत लंबा टारगेट दिया, वन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ से भी इसका लंबा टारगेट दिया है। क्यों? क्योंकि ये जो स्टॉक है आपको मैंने आपको यहाँ पर दिखाया कि टू हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ से, तो हम देखेंगे दोस्तों, हम एनालाइज करके देखेंगे क्या ये स्टॉक में उतना ज़्यादा पोटेंशियल है कि जा सकता है, या तो अगर मान लेते हैं दोस्तों कल को अगर हंड्रेड रुपीज़ भी हो जाता है तो लोगों को बहुत बड़ा मुनाफा हो सकता है। तो सबसे पहले मैं आप डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, मैं आपको रिपोर्ट दिखा रहा हूँ। सबसे पहले तो आप यहाँ पर डेट देख लीजिए, टाइम देख लीजिए, आज का डेट है और आज का टाइम है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए लिखा हुआ है दोस्तों buy DCB bank, target price one thirty one rupees के आसपास आपको दिया गया है और ये एनालिस्ट की तरफ से आया है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर आपको ये भी बताया जा रहा है कि यहाँ देखिए broker has a given a buy rating on DCB bank with the target price of the one thirty one based on the one point two time, ये जो आपको हिसाब से बताया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो हम भी चेक करते हैं क्या इतना ज़्यादा जा सकता है। अगर देखिए अगर चला गया, मान लेते हैं अभी सिक्सटी रुपीज़ है, कल को अगर मान लीजिए नाइन्टी रुपीज़ या हंड्रेड रुपीज़ भी चला जाता है तो आपको बहुत अच्छा मुनाफा हो सकता है, क्योंकि केवल सिक्सटी रुपीज़ का स्टॉक है। तो हमें एक बार ज़रूर देखना चाहिए, चाहे जो भी इंसान ने इसको रिकमेंडेड किया है, बिना सोचे समझे तो ऐसा नहीं दिया जाएगा। तो इसके पीछे भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग रीज़न है दोस्तों, वो रीज़न ये है कि यहाँ पर बताया जा रहा है the bank missed 150 million recovery in March 20 due to lockdown. क्योंकि दोस्तों lockdown की वजह से ये बैंक जो है रिकवरी नहीं ले पाया, नहीं तो रिकवरी ले लेता और ये हमारे हाथ से निकल चुका होता। सबसे बड़ा रीज़न ये है। तो हम अब ये सोचते हैं, देखिए ब्रोकर अब ये सोच रहे हैं कि दोस्तों ये लास्ट में, ये मंथ के लास्ट में जो है lockdown ख़त्म हो जाएगा, या मान लेते हैं वन मोर lockdown आ जाता है सपोज दैट, ठीक है। लेकिन दोस्तों उसके बाद अगर lockdown ख़त्म होता है तो ये बैंक में आपको बहुत लंबी तेज़ी देखी जाएगी, क्योंकि ये जो बैंक है 150 मिलियन रिकवरी जो है इसने क्या किया, मिस्ड कर दिया बिकॉज ऑफ lockdown की वजह से। तो हमें इसके ऊपर नज़र तो ज़रूर रखना चाहिए। और यहाँ पर एक रिस्क आपको बताया जा रहा है, रिस्क ये है कि लोअर लोन ग्रोथ। तो दोस्तों अगर लोन का ग्रोथ नहीं होता है, अगर होता भी है तो अगर वो लो रहता है तो उसमें तकलीफ़ हो सकती है। ऊपर से आरबीआई जो हमारा गवर्नमेंट है दोस्तों वो भी क्या बोलता है कि मोनोटोरियम को बढ़ा दिया जाएगा, डेट है एक्सटेंड कर दिया जाएगा। तो जैसे बजाज फाइनेंस और जो बड़े-बड़े दिग्गज कंपनी है उनको नुकसान होता है। तो अगर ये लोन में ग्रोथ होता है, ये कब हो सकता है, देखिए lockdown अगर ख़त्म होता है, मान लीजिए दोस्तों lockdown का पीरियड यहाँ और यहाँ चल रहा है, तो यहाँ तक हम बोल सकते हैं कि हमारा जो काम है बिल्कुल ज़ीरो और स्टॉप हो चुका है। अगर जहाँ से स्टार्ट होगा तो दोस्तों लोग लोन डबल लेके स्टार्ट करना चाहें, क्योंकि वो चाहते हैं जो मेरा ये जो टाइम कंज्यूम हुआ है ना यहाँ से यहाँ तक, उसको मैं क्या करूँगा, रिकवरी करेंगे वो लोग। तो अगर रिकवरी करते हैं तो उसी हिसाब से बताया जा रहा है ये कंपनी जो है 150 मिलियन का अगर ये भी रिकवरी कर लेगा तो इसमें आपको बहुत लंबी तेज़ी देखी जाएगी। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर आपको नोटिस करना चाहिए, यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स के पास केवल 14 टू 15 परसेंट के आसपास है, प्रमोटर्स के पास केवल 15 परसेंट है, चलिए वो नेगेटिव है भाई। यहाँ उसके बाद देख लेते हैं कंपनी फॉरेन इंस्टीट्यूशन वालों के पास 23 परसेंट है, 22.8 परसेंट, लगभग 23 परसेंट जो है कितना फॉरेन इन्वेस्ट इंस्टीट्यूशन वालों के पास है। उसके बाद डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन वालों के पास कितना है दोस्तों, 35 परसेंट, जो कि एक बहुत बड़ी रकम होती है। अगर आप देखना चाहते हो दोस्तों, मुझे नहीं लगता है कि फॉरेन इन्वेस्टर या डोमेस्टिक इन्वेस्टर जो है टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट के आसपास से ज़्यादा रखते हैं। अगर इसमें उन्होंने लगाया है अपना पैसा तो ज़रूर कुछ खास बात होगा। जैसे कि मैंने बताया था दोस्तों, डी मार्ट के ऑनर ने इंडिया सीमेंट को ख़रीदा था केवल सेवेंटी रुपीज़ के आसपास और वो स्टॉक चला गया था वन फोर्टी रुपीज़ के आसपास, और कंपनी लॉस में भी थी, लॉस मेकिंग कंपनी भी थी और बहुत सारे प्रॉब्लम भी थे। लेकिन फिर भी क्या होता है दोस्तों कि रिकवरी जब कंपनी लेना स्टार्ट करता है तो आपको बहुत बड़ा प्रॉफिट दे देता है। और कहीं ऐसा ना हो जाए जैसे कि एक्सिस बैंक देखिए डेली गिरता था, अराउंड फाइव परसेंट के आसपास गिरावट होता था, फोर परसेंट के आसपास गिरावट होता था या टू परसेंट के आसपास गिरावट होता था, लेकिन गिरावट होता था एक्सिस बैंक में। लेकिन अगर रिकवरी हुआ तो दोस्तों एक दिन के अंदर यहाँ पर देख सकते हैं लगभग फिफ्टीन परसेंट का जो है रिकवरी कर लिया। और ऊपर से अगर हम देखना चाहते हैं तो आज का हाईएस्ट मारा था वो भी कुछ अलग है। ये देखिए एकदम एग्जैक्ट हाईएस्ट पे ये कंपनी बंद हुआ, देखिए एग्जैक्ट हाईएस्ट पे ये कंपनी बंद हुआ। तो हो सकता है कि ऐसी रिकवरी भी आ सकती है जो सडन कभी भी आ जाता है। यहाँ पर जो आपको टेक्निकल्स बताया जा रहा है वो थोड़ा बहुत बेरिश है, टेक्निकल आपको थोड़ा बहुत बेरिश बताया जा रहा है। और यहाँ पर आपको पॉजिटिव लॉन्ग टर्म डेरिवेटिव के हिसाब से अगर आप देखने चाहते हो तो ये कंपनी जो आपको पॉजिटिव दिखाई दे रही है। हाँ, लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों आप डीसीबी बैंक को ज़रूर खरीद सकते हो। अगर आप जितना बड़ा खरीदोगे उतना ज़्यादा आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो देख लीजिए एक बार ज़रूर, आप भी चेक लीजिए जिससे आपको भी एक बार समझ में आ जाए। और उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए क्वालिटी अगर बताया जा रहा है दोस्तों तो क्वालिटी भी लॉन्ग टर्म के लिए सही है। और अगर नीचे भी हम देख लेते हैं अट्रैक्टिव, तो जो वैल्यूएशन है वो अट्रैक्टिव है। और ये जो स्टॉक है दोस्तों ये इंट्रेंसिक वैल्यू से नीचे आ चुका है, ये इंट्रेंसिक वैल्यू का लाइन है तो ये इंट्रेंसिक वैल्यू से नीचे आ चुका है और यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। एटलीस्ट अगर ये यहाँ पर भी हाफ भी चला जाता है तो आपका पैसा डबल कर सकता है, अगर हाफ भी जाता है तो। तो अभी मैं नहीं खरीदने बोलूँगा, मैं बोलूँगा बाय ऑन डिप। अभी थोड़ा सा आपको निचले हिस्से पर खरीदना होगा, या आप ऐसे भी कर सकते हैं एस I P के मोड में खरीदारी कर सकते हैं, एस I P, ठीक है। मान लेते हैं कि दोस्तों आप थोड़ा थोड़ा पैसा लगाना स्टार्ट कर सकते हो, टेन परसेंट टेन परसेंट करके। मान लीजिए कल को अगर थोड़ा बहुत गिरता भी है तो आपने टोटल पैसा तो नहीं लगाया ना। आप मान लीजिए कि दोस्तों यहाँ पर लगाना चाहते हो वन मान लीजिए कि आप वन थाउजेंड रुपीज़ लगाना चाहते हो या टेन थाउजेंड रुपीज़ आप लगाना चाहते हो तो टेन थाउजेंड रुपीज़ में से आपको कितना लगाना है, आप वन थाउजेंड रुपीज़ करके लगाया करो, ठीक है। वन थाउजेंड रुपीज़, चाहे इसमें रिकवरी देखा जाए या आपको थोड़ा बहुत गिरावट देखा देखा जाए, फिर भी ऐसे करके लगाओगे तो हो सकता है आपका पैसा भी सेफ रहेगा और प्रॉफिट जब मिलेगा तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी मिल सकता, ठीक है। और उसके बाद देख लेते हैं क्वालिटी, कंपनी का क्वालिटी कैसा है। तो दोस्तों गुड क्वालिटी कंपनी यहाँ पर दिखाया जा रहा है, क्योंकि स्टॉक जो है लगभग टू हंड्रेड रुपीज़ से टूट के आज के डेट में सिक्सटी रुपीज़ के आसपास आ चुका और ये अपने पूरे लोएस्ट हिस्से पे ट्रेड कर रहा। और स्टॉक में कभी-कभी अच्छा आपको जंप भी देखने को मिलता है, कभी-कभी आपको जंप भी मिलता है। हो सकता है कि आपको एक बार में रिकवरी ना दे, लेकिन धीरे-धीरे दे सकता है। और वो जो एनालिस्ट है दोस्तों वो आपको इसलिए ख़रीदने के लिए बताया जा रहा है उनके हिसाब से, क्योंकि ये जो स्टॉक है ये इन स्टॉक जो है दोस्तों मोर देन 80% अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे दौड़ रहा है, मोर देन 80%। इसलिए यहाँ पर आपको केवल दुगना आपको बताया जा रहा है कि आपका पैसा डबल कर सकता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि डबल कर सकता है, हाँ, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट तो दे सकता है, ठीक है। ये देखिए इसका इंट्रिंसिक वैल्यू बताया जा रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू अगर हम देख लेते हैं तो दोस्तों ये स्टॉक अभी सिक्सटी रुपीज़ पर चल रहा है, वो यहाँ है, देखिए ये फिफ्टी रुपीज़ है, तो सिक्सटी रुपीज़ के आसपास यहाँ चल रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू आपको कहाँ बताया जा रहा है दोस्तों, टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। सपोज मान लेते हैं टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ नहीं जा पाता, लेकिन वन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ यहाँ आपको कितना बताया जा रहा है दोस्तों, केवल आपको फिफ्टी परसेंट के आसपास बताया जा रहा है। तो हो सकता है कि इस लेवल पे चले जा तो आपको थोड़ा बहुत मुनाफा मिल जाएगा, वो हिसाब से ब्रोकर बता रहे हैं। और जो इसका रिकवरी है वो नहीं हो पाया, तो हो सकता है आने वाले दिनों में थोड़ा थोड़ा रिकवरी आपको देखा जाए। और दोस्तों बाय पोजीशन इसलिए करना चाहिए क्योंकि स्टॉक जब भी आपको डबल बॉटम बना के देता है वहाँ पर आपको खरीद लेना चाहिए। और ये जो स्टॉक है आपको बिल्कुल डबल बॉटम बना के दिया जा रहा है। देखिए ये स्टॉक एक बार और नीचे आया था, कौन से प्राइस पे आया था, सेवेंटी वन रुपीज़ पे, एकदम देखिए एग्जैक्ट सेवेंटी वन रुपीज़ के आसपास आया था, ठीक है। सेवेंटी वन रुपीज़ से ये स्टॉक देखिए किसी को भी नहीं पता था कि ये जो स्टॉक है टू फोर्टी रुपीज़ के आसपास जा सकता है अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू के आसपास। और फिर से जब स्टॉक में गिरावट आया दोस्तों तो ये तो आ, हम ये भी बोल सकते हैं कि भाई थोड़ा बहुत कोरोना वायरस की वजह से भी गिरावट आया जिसमें कंपनी में नुकसान देखा जा रहा है। तो हो सकता है दोस्तों अगर ये फिर से रिकवरी लेना स्टार्ट करे तो ये आपको बहुत अच्छा मुनाफा दे सकता है, कुछ भी हो सकता है, आपको अच्छा से अच्छा मुनाफा भी दे सकता है। तो ये जो है अगर आप देखोगे डबल बॉटम बना चुका है। मैंने आपको हर एक वीडियो में मैंने आपको बताया जब भी कंपनी कोई डबल बॉटम बनाती है तो हमें वहाँ पर ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। ये है फर्स्ट और ये है सेकेंड। तो ये देखिए दोस्तों मैंने आपको डबल बॉटम चार्ट भी मैंने आपको दो से तीन वीडियो में बताया है। जब यहाँ पर आता है, जब दो बॉटम बनाता है तो आपको यहाँ पर ख़रीद लेना चाहिए। हाँ, जब तब थोड़ा ऊपर जाना स्टार्ट करेगा तो तो वो स्टॉक पे आप फोकस कर सकते हो दोस्तों। आप भी एक बार एनालाइज कर सकते हो। देखिए ब्रोकर का जैसा था उन्होंने आपको बता दिया, और हमारे तरफ से अगर आप लंबे समय के लिए खरीदते हो तो ज़रूर आपको थोड़ा बहुत मुनाफा, अच्छा मुनाफा दे सकता है। और जो ब्रोकरेज ने बताया वन थर्टी वन रुपीज़ का, शायद वन थर्टी वन रुपीज़ ना जा पाए, लेकिन नाइन्टी रुपीज़ या ऐसे जा सकता है, इतना तो जा सकता है दोस्तों। अगर रिकवरी लेता है तो उतना बड़ा भी नहीं मैं बोल सकता मेरे हिसाब से। अगर आपको मान लीजिए अगर आपको डीमेट अकाउंट ओपन करने में कोई तकलीफ आ रही है तो दोस्तों एंजल ब्रोकिंग में आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपने एंजल का तो नाम सुना होगा, यहाँ पर आपको ज़ीरो रुपीज़ लगेगा अकाउंट ओपन करने में, बिल्कुल फ्री। और ब्रोकरेज भी दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए बिल्कुल ज़ीरो लिया जाएगा डिलीवरी में। और यहाँ पे अकाउंट बिल्कुल फ्री है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और ओपन कर लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में आपको हो सकता है कि Market में डीमैट अकाउंट की ज़रूरत पड़े। और यहाँ अगर आप एंजल में अपना डीमैट अकाउंट ओपन ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको जो है सपोर्ट दिया जाएगा दोस्तों, कस्टमर सपोर्ट दिया जाएगा। आपको क्या खरीदना है, क्या बेचना है दोस्तों, आपको क्या लेना है क्या नहीं लेना, वो भी सपोर्ट करेंगे। अगर आप पूछते हो तो वो आपको बताएंगे, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से जाके एक बार चेक कर सकते हो।